हेलो दोस्तों, goods study class में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक मोटिवेशनल कोट है जो बहुत ज़्यादा फेमस है और कहा जाता है कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो इस उम्मीद के साथ कि आप कोशिश करते रहिए और मुझे यकीन है कि आप अपने अंदर साहस रखेंगे तो आप किसी भी लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं। तो चलिए आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि जो हम लोग का फिजिक्स में विद्युत चल रहा था उस विद्युत में आज कौन सा टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं। देखिए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रतिरोधकों के संयोजन के बारे में। तो ये प्रतिरोधकों का संयोजन क्या होता है इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि इस चैनल पर यदि आप नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों तक भी शेयर करें ताकि जो है वीडियो अन्य लोगों के लिए भी हेल्पफुल हो सके। तो देखिए प्रतिरोधकों का संयोजन क्या होता है। प्रतिरोधकों का संयोजन होता है प्रतिरोधकों का संयोजन। एक्चुअली बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि बहुत सारा जो कंटेंट है चाहे टॉपिक है वो छोड़ा जा रहा है। तो छोड़ने का पर्पज़ नहीं है, बस ये पर्पज़ है कि पेपर तक आप लोगों का ये जो फिजिक्स है वो कंप्लीट करवा दिया जाए और वही टॉपिक हम लोगों को पढ़ना है जो पेपर में आते हैं, अक्सर पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं कि हम फालतू कुछ भी पढ़ते चलें। तो कोशिश किया जा रहा है कि वही टॉपिक जो पेपर में हमेशा पूछे जाते हैं उनके बारे में हम पढ़ें। देखिए प्रतिरोधकों के संयोजन के बारे में, प्रतिरोधकों का संयोजन क्या होता है? दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को किसी एक परिपथ में जोड़ना ही क्या होता है? प्रतिरोधकों का संयोजन होता है। प्रतिरोधकों का संयोजन मतलब प्रतिरोधकों का जुड़ाव चाहे जोड़ना, प्रतिरोधकों को जोड़ना, प्रतिरोधकों प्रतिरोधकों को जोड़ना, प्रतिरोधकों को जोड़ना ही क्या है? प्रतिरोधकों का संयोजन है। और यह प्रतिरोधकों का जो संयोजन है वो दो प्रकार का होता है। किस किस प्रकार का होता है? एक होता है श्रेणी क्रम संयोजन, श्रेणी क्रम संयोजन, और दूसरा होता है समांतर क्रम संयोजन, समांतर क्रम संयोजन। एक होता है श्रेणी क्रम संयोजन और एक होता है समांतर क्रम संयोजन। तो उम्मीद कर रहे होंगे कि ये सब समझ में आ रहे होंगे, क्योंकि प्रतिरोधकों का संयोजन क्या होता है? दो या दो से अधिक प्रतिरोधकों को किसी एक परिपथ में जोड़ देंगे तो क्या होगा? प्रतिरोधकों का संयोजन होगा। और प्रतिरोधकों का संयोजन है वो कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। कौन कौन? श्रेणी क्रम संयोजन और समांतर क्रम संयोजन। तो पढ़ते हैं अगला टॉपिक कि श्रेणी क्रम संयोजन क्या होता है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे कि प्रतिरोधकों को किस प्रकार से श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। तो देखिए <clears throat> प्रतिरोधकों को किस प्रकार से श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है इसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। देखिए, श्रेणी क्रम संयोजन, श्रेणी क्रम संयोजन, श्रेणी क्रम संयोजन, श्रेणी क्रम संयोजन क्या होता है? यह ऐसा संयोजन होता है जिसमें प्रतिरोधकों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। श्रेणी क्रम में जोड़ने का मतलब, पहले इसका फिगर हम अच्छे से ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद आपको समझाने की हम कोशिश करते हैं। पहले यहाँ पे कुंजी लगी रहती है और उसके बाद यहाँ पे परिपथ से इसको ऐड कर दिया जाता है, परिपथ से इसको ऐड कर दिया गया। अब देखिए, ये प्रतिरोधक आर वन है, रेजिस्टेंस are to है या आर थ्री है। बुक में चूंकि स्मॉल में भी लिखा रहता है, लेकिन हम लिख रहे हैं कैपिटल में, तो आप इसको समझ लीजिएगा अच्छे से। आर वन, are to और आर थ्री, ये मान लेते हैं कि पहला प्रतिरोध है, दूसरा प्रतिरोध और तीसरा प्रतिरोध। मान लेते हैं कि इस पूरे परिपथ में आई धारा जो है प्रवाहित हो रही है, तो इसका जो विभवांतर होगा वो क्या होगा, V one, V two, V three. तो इतना तो ठीक है, लेकिन आखिर ये चित्र बन गया, लेकिन इसके बारे में हम लोग जाने नहीं कि आखिर कैसे ये प्रतिरोधकों का संयोजन हुआ है। देखिए, श्रेणी क्रम संयोजन को लिखना रहेगा तो श्रेणी क्रम संयोजन के बारे में हम क्या लिखेंगे। श्रेणी क्रम संयोजन ऐसा क्रम संयोजन है जिसमें प्रतिरोधकों के जितने प्रतिरोध दिए गए हैं, इसमें देखिए क्या हुआ है, पहले प्रतिरोध का, ये जो पहला प्रतिरोध है पूरा, ये दूसरा प्रतिरोध है, ये तीसरा प्रतिरोध है। पहले प्रतिरोध के पहला सिरा नहीं, पहले सिरे को छोड़ दीजिए, इस सिरे को छोड़ दीजिए, पहले प्रतिरोध के दूसरे सिरे को दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से तथा दूसरे प्रतिरोध के दूसरे सिरे को, ये दूसरा प्रतिरोध है, इसका पहला सिरे ये हो गया, दूसरा सिरे ये हो गया, तथा दूसरे प्रतिरोध के दूसरे सिरे को तीसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से जोड़ दिया जाता है, तथा पहले प्रतिरोध का पहला सिरा तीसरे प्रतिरोध का दूसरा सिरा कहाँ से जोड़ दिया जाता है, विद्युत बैटरी से जोड़ दिया जाता है। अब देखिए, एक बार और समझने की जरूरत है क्योंकि ये पेपर में पूछा जाता है और पेपर में इस पे न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं, तो इसको समझ लेते हैं हम अच्छे से। देखिए, इसमें प्रतिरोधकों को किस प्रकार से जोड़ा जाता है? इसमें प्रतिरोधकों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। और श्रेणी क्रम में मतलब क्या है कि पहले प्रतिरोधक के दूसरे सिरे को, ये पहला प्रतिरोधक है, इसके दूसरे सिरे को दूसरे प्रतिरोधक के पहले सिरे से, दूसरे प्रतिरोधक के दूसरे सिरे को तीसरे प्रतिरोधक के पहले सिरे से जोड़ करके, और तीसरे प्रतिरोधक के दूसरे सिरे को, तीसरे प्रतिरोधक के दूसरे सिरे को और पहले प्रतिरोधक के पहले सिरे को कहाँ से जोड़ दिया जाता है? विद्युत बैटरी से जोड़ दिया जाता है। और इस प्रकार के संयोजन को हम क्या कहते हैं? श्रेणी क्रम संयोजन। इस संयोजन में क्या रहता है? विद्युत धारा जो रहती है वो समान रहती है, लेकिन विभवांतर जो रहता है अलग रहता है, और जो प्रतिरोधक रहते हैं वो भी क्या होते हैं? अलग-अलग रहते हैं। देखिए प्रतिरोधकों के अलग-अलग रहने की स्थिति में क्या होता है? प्रतिरोधकों के अलग-अलग रहने की स्थिति में, प्रतिरोधकों के अलग-अलग रहने की स्थिति में हम लोग पढ़े हैं ओम का नियम। प्रतिरोधकों के अलग-अलग रहने की स्थिति में हम लोग क्या पढ़े हैं? ओम का नियम। ओम का नियम क्या पढ़े हैं? ओम का नियम, ओम का नियम, ओम का नियम हम लोग क्या पढ़े हैं? V equal to I into R, V equal to I into R, यानी कि प्रतिरोधक जो आ, क्या बोलते हैं, ओम का नियम पढ़े हम लोग कि परिपथ के विशेषतः ताप में कोई परिवर्तन न किया जाए तो उसमें जो बहने वाली धारा है वो किसके अनुक्रमानुपाती है? विभवांतर के, कि प्रतिरोधक जो प्रतिरोध के अनुक्रमानुपाती होती है। प्रतिरोध ही नहीं, इसको कहा जा सकता है R equal to V upon I. V upon क्या कर सकते हैं? आई कह सकते हैं। तो यह भी कहा जा सकता है, यानी कि प्रति ओम के नियम में क्या कहा गया है? ओम के नियम में कहा गया है कि यदि किसी परिपथ के विशेषतः ताप में परिवर्तन न किया जाए, यानी कि चालक तार में परिवर्तन न किया जाए, तो उसमें जो बहने वाली धारा होगी वह किसके अनुक्रमानुपाती होगी? प्रतिरोध के अनुक्रमानुपाती होगी। और इसी नियम को हम क्या कहते हैं? ओम का नियम कहते हैं। ओम के नियम में बताया गया भी बराबर आई गुणे आर. तो इस प्रकार से हम देखिए पहले प्रतिरोधक के लिए क्या हल करते हैं। पहले प्रतिरोधक के लिए we one का मान निकालते हैं। पहले प्रतिरोधक के लिए हम we one का मान निकालेंगे तो विभवांतर we one equal to क्या होगा? आई विद्युत धारा है, और पहले का प्रतिरोध क्या है? आर वन, समीकरण एक। दूसरे के लिए निकालेंगे, दूसरे प्रतिरोध के लिए we two equal to क्या होगा? आई, क्योंकि विद्युत धारा समान है सब में, तो आई के मान एक ही होगा। इसका मान क्या होगा? ये are to हो जाएगा, are to हो गया, ये समीकरण नंबर टू हम इसको देख लिए। अब देखिए we three का मान निकालेंगे तीसरे प्रतिरोध के लिए, तो तीसरे प्रतिरोध के लिए we three क्या हो जाएगा? आई गुणे आर थ्री हो जाएगा, आर थ्री हो गया। तो इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर तीन। समीकरण एक, ये हो गया, समीकरण दो ये हो गया, समीकरण तीन ये हो गया। अब देखिए पूरे जो परिपथ है इसका समतुल्य प्रतिरोध निकालेंगे। पूरे परिपथ का, पूरे परिपथ का, पूरे परिपथ का समतुल्य प्रतिरोध, समतुल्य प्रतिरोध, पूरे परिपथ का समतुल्य प्रतिरोध निकालेंगे तो समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा, V के बराबर होगा समतुल्य विभवांतर, समतुल्य विभवांतर, समतुल्य यदि विभवांतर निकालेंगे तो V के बराबर होगा। तो V के बराबर क्या होगा, ये V1, V2, V3 यानी कि समतुल्य विभवांतर होगा सबका योग। तो V1 plus V2 plus V3 ये बराबर होगा। तो इसको हम मान लेंगे, नहीं इसको ऐसे भी रख देते हैं। अब क्या करेंगे, ये जो V1 है, V2 है, V3 है, इनका मान उठा करके इसमें पुटअप कर देंगे। तो V इक्वल टू क्या हो जाएगा, V इक्वल टू क्या होता है, I गुणे R। ये तो आपको पता ही है कि होता है V इक्वल टू आई गुणे आर। लेकिन अब देखिए V1 का मान यहाँ पे निकाला गया है I गुणे R one plus V two का मान क्या निकाला गया है, I गुणे R two plus V three का मान निकाला गया है I गुणे आर थ्री। तो देखिए इसमें आई गुणे आर है और इसमें आई गुणे आर वन, आई गुणे are to, आई गुणे आर थ्री. देखिए इन तीनों में क्या कॉमन है, आई है तीनों में, तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम, आई इंटू आर लिख सकते हैं। और लिखने के बाद यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, आई कॉमन ले सकते हैं। यहाँ पे क्या हो जाएगा, R one plus R two plus R three हो जाएगा। और तीनों में आई कॉमन करने के बाद आई क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, तो बचा क्या, आर बच गया। तो आर इक्वल टू क्या बचा है, R one plus R two plus R three. अर्थात इसको हम क्या कर सकते हैं कि श्रेणी क्रम में जुड़े हुए प्रतिरोधकों का समतुल्य प्रतिरोध, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए प्रतिरोधकों का प्रतिरोधकों का योग किसके बराबर होता है, समतुल्य प्रतिरोध के बराबर होता है। यानी कि समतुल्य प्रतिरोध इनको जोड़ देंगे तो प्रतिरोधक आर के क्या होगा, बराबर होगा। लेकिन समांतर क्रम में सेम इसका क्या होता है, उल्टा होता है। लेकिन हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे श्रेणी क्रम, तो श्रेणी क्रम में हम क्या जाने, हम हम ये हमें ये पता लगा है कि श्रेणी क्रम में जुड़े प्रतिरोधकों का जो समतुल्य प्रतिरोध है वो किसके बराबर होता है, समतुल्य प्रतिरोध अनुक्रमानुपाती होता है किसके, अनुक्रमानुपाती नहीं, श्रेणी क्रम में जुड़े प्रतिरोधकों का जो होता है समतुल्य प्रतिरोध उनके प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है। श्रेणी क्रम में जुड़े हुए प्रतिरोधों का समतुल्य प्रतिरोध उनके प्रतिरोध के बराबर होता है। किसमें पता चला है? श्रेणी क्रम संयोजन में। अब देखिए श्रेणी क्रम संयोजन में एक चीज क्या पता चली हमें, इसमें विद्युत धारा केवल एक ही प्रवाहित हो रही है, अर्थात ये विद्युत धारा इसमें क्या हो रही है, समान प्रवाहित हो रही है। अर्थात हम कह सकते हैं कि श्रेणी क्रम संयोजन में क्या होती है, विद्युत धारा, विद्युत धारा समान होती है। विद्युत धारा क्या होती है, समान होती है। विद्युत धारा एक समान होती है किसमें, श्रेणी क्रम संयोजन में। श्रेणी क्रम संयोजन में क्या होती है, विद्युत धारा समान होती है। तो उम्मीद कर रहे होंगे कि ये सब, ये जो टॉपिक है आप लोगों को अच्छे से समझ में आए होंगे। और ये जो है R equal to R one plus R two plus R three, इसको आपको कंपलसरी याद रखने की ज़रूरत है, क्योंकि इस पे सवाल भी बनाए जाते हैं और ये पेपर में अक्सर पूछा भी जाता है। अगर ये पेपर में पूछ दिया तो हल करने का जो प्रोसेस है इसी तरह से होगा। इस तरह से प्रतिरोधकों को जोड़ करके और विभवांतर जो होता है सबका अलग अलग होता है, सिरों का विभवांतर, प्रतिरोधक भी अलग अलग होते हैं, लेकिन विद्युत धारा इसमें क्या होती है, समान होती है। तो विद्युत धारा समान प्रवाहित कर देंगे और प्रतिरोधकों का जो विभवांतर है वो अलग अलग कर देंगे और सभी प्रतिरोधकों को अलग अलग दर्शा करके और ओम के नियम वाला जो सूत्र है इसका प्रयोग करके हम क्या कर सकते हैं, तीन समीकरण बनाएंगे और तीन समीकरण बना करके और समतुल्य विभवांतर निकालेंगे और समतुल्य विभवांतर के बाद इसी विभवांतर में हम मान रखेंगे we one, we to और we three का मान रख करके और आई का मान यहाँ पे कॉमन करके हम क्या कर सकते हैं, निकाल करके और कटा सकते हैं। जब कटाएंगे तो क्या होगा, समतुल्य प्रतिरोध आर किसके बराबर होता है, समतुल्य प्रतिरोध जो होता है समतुल्य प्रतिरोध उनका योगफल किसके बराबर होता है, प्रतिरोध के बराबर होता है। और श्रेणी क्रम में जुड़े प्रतिरोधकों का क्या समान होता है, विद्युत धारा समान होती है। अब हम लोग पढ़ते हैं समांतर क्रम संयोजन के बारे में, क्योंकि समांतर क्रम संयोजन भी बहुत महत्वपूर्ण है और यह पेपर में पूछा भी जाता है। तो चूंकि मेरा यही टारगेट है कि श्रेणी क्रम संयोजन, समांतर क्रम संयोजन और जो विद्युत धारा में मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं, चाहे वो मोटर हो, चाहे डायनेमो हो, चाहे फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम हो, दाएं हाथ का नियम हो, चुंबकीय फ्लक्स हो, चाहे विद्युत चुंबकीय तरंगे हो, किस प्र-, किस, किस प्रकार से ये मतलब कार्य करता है विद्युत मोटर, किस प्रकार से डायनेमो कार्य करता है, इसके बारे में पेपर से पहले आप लोगों को वीडियो बना करके और उपलब्ध करवा दिया जाए। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों तक भी शेयर करें ताकि जो मोस्ट जो टॉपिक है परीक्षा वाले, अ, इनके बारे में जानकारी उनको भी हो सके। तो देखिए अब जानते हैं हम समांतर क्रम संयोजन के बारे में कि समांतर क्रम संयोजन क्या होता है। <clears throat> चूँकि समांतर क्रम संयोजन भी आसान ही होता है। समांतर क्रम संयोजन क्यों आसान होता है, देखिए इसमें प्रतिरोधकों को कैसे जोड़ा जाता है। एक प्रतिरोधक ऐसे हो गया, दूसरा प्रतिरोधक ऐसे हो गया, तीसरा प्रतिरोधक ऐसे हो गया। अब देखिए ये समांतर क्रम संयोजन हम पढ़ रहे हैं, समांतर क्रम संयोजन, क्रम संयोजन, समांतर क्रम संयोजन पढ़ रहे हैं। तो देखिए इसमें ये पहला प्रतिरोध है, <coughs> ये पहला प्रतिरोध है, ये दूसरा प्रतिरोध है, ये आर वन हो गया, are to हो गया, ये आर थ्री हो गया। ये पहला प्रतिरोध है, दूसरा प्रतिरोध है और ये तीसरा प्रतिरोध है। इसमें सब में विभवांतर क्या होता है, समान होता है। विभवांतर क्या होता है, समान होता है सिरों का विभवांतर। और इसमें विद्युत धारा क्या होती है, अलग अलग होती है। इसमें I one हो जाएगी, इसमें आई टू हो जाएगी, इसमें I three हो जाएगी। लेकिन इसमें प्रतिरोधकों को जोड़ा कैसे जाता है, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। देखिए इसमें तीन प्रतिरोधकों को दर्शाया गया है, एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर। तीनों प्रतिरोधकों को कैसे जोड़ा गया है, इसमें सभी प्रतिरोधकों के पहले सिरे को, ये जो पहला सिरा दिया गया है इसको किसी एक बिंदु से, सभी प्रतिरोधकों के पहले सिरे को किसी एक बिंदु से तथा सभी प्रतिरोधकों के दूसरे सिरे को किसी एक बिंदु से जोड़कर और पहले तथा दूसरे सिरे को कहाँ जोड़ दिया जाता है, विद्युत बैटरी से जोड़ दिया जाता है। उम्मीद कर रहे होंगे ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। जोड़ते कैसे हैं, देखिए समांतर क्रम में जुड़े प्रतिरोधकों का प्रोसेस क्या होता है। समांतर क्रम में जुड़े प्रतिरोधकों में क्या होता है, समान विभवांतर समान होता है और विभवांतर समान होता है। देखिए विभवांतर समान होता है तो कैसे काम करता है, यहाँ दर्शाया गया है कि तीन प्रतिरोध दिए गए हैं और तीनों प्रतिरोध में तीनों जो प्रतिरोध हैं उनका पहला सिरा एक बिंदु से जोड़ा गया है और तीनों प्रतिरोध का दूसरा सिरा, तीनों प्रतिरोध का दूसरा सिरा कहाँ जोड़ा गया है, एक बिंदु से जोड़ दिया गया है। तो ये कैसा क्रम है, समांतर क्रम संयोजन। इसमें प्रतिरोधकों को पहले सिरे को एक बिंदु से और दूसरे सिरे को किसी एक बिंदु से जोड़ करके और किसे जोड़ दिया जाता है, विद्युत बैटरी से जोड़ दिया जाता है। जब विद्युत बैटरी से जोड़ दिया जाता है तो यह जो संयोजन जो होता है वो क्या कहलाता है, समांतर क्रम संयोजन कहलाता है। यहाँ पे क्या लगा रहता है, बैटरी लगी रहती है, चाहे सेल, इसको सेल बोला जाता है, इसको सेल बोला जाता है और इसको कुंजी बोली जाती है।
अब देखिए चूंकि इसमें क्या समान है, विद्युत धारा एक समान है। जब विद्युत धारा एक समान है तो अब देखिए इसका प्रोसेस क्या होगा। विद्युत धारा एक समान है तो ओम का नियम क्या कहता है, ओम का नियम, ओम का नियम, ओम का नियम कहता है, ओम का नियम क्या कहता है, ओम का नियम कहता है V equal to I into R, V equal to I into R. ये कौन कहता है, ओम का नियम। चूंकि जो श्रेणी क्रम संयोजन था उसमें हम किसका मान निकाले थे, V का मान निकाले थे। अब यहाँ पे I का मान निकालेंगे, I का मान निकालेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये R इधर आ जाएगा तो V बटा क्या हो जाएगा, R हो जाएगा। क्या हो जाएगा, V बटा R। सब में देखिए, सब में क्या अलग अलग हुआ है, विद्युत धारा क्या है सब में अलग अलग है। इसमें I है, ये भी I है और यह भी I है। सब में देखिए विद्युत धारा क्या है, अलग अलग है। तो हम सब में विद्युत धारा का मान निकाल लेते हैं। परिपथ एक में, परिपथ एक में, परिपथ एक में देखिए क्या देख रहे हैं हम, इसमें, इसमें क्या देखा, देखा जा रहा है, I equal to, I equal to क्या होता है, V अपान आर होता है। तो इसमें जो विभवांतर है V है, विभवांतर क्या है, V है, अपान प्रतिरोध क्या है, प्रतिरोध आर वन है, और विद्युत धारा क्या है, I one है। तो इसको I one लिख दिए, इसको आर वन लिख दिए, यह क्या हो गया, समीकरण एक। अब देखिए अब दूसरे प्रतिरोधक के लिए आई का मान निकालेंगे तो I equal to I two equal to, इसमें टू है तो I T, I T, I two equal to, I two equal to क्या होगा, V बटा आर। इससे देखिए सूत्र लिखा है V बटा आर, तो V बटा आर होगा तो यहाँ पे V क्या है, बराबर है सबके लिए, तो V का V ही होगा, और R का क्या है इसका आर टू, समीकरण दो हो गया। अब देखिए I three का मान निकालिए, I three का मान निकालेंगे तीसरे प्रतिरोध के लिए तो V बटा आर होगा, तो V सबके लिए समान है तो V होगा, और R का मान क्या हो जाएगा, आर थ्री हो जाएगा। तो समीकरण क्या हो जाएगा, समीकरण तीन हो जाएगा। इन तीनों समीकरण में हमें क्या देखने को मिल रहा है, इन तीनों समीकरणों में देखने को मिल रहा है कि ये V जो है वो सब में क्या है, कॉमन पर्सन है, सब में क्या है, कॉमन पर्सन है। अब देखिए चूंकि इस परिपथ में समतुल्य धारा, समतुल्य धारा, समतुल्य धारा इसमें क्या होगी, I equal to I one plus I two plus I three, यह क्या होगी, समतुल्य धारा होगी। जब समतुल्य धारा होगी तो अब देखिए I का मान क्या होता है, I का मान हम यहाँ पे निकाल रखे हैं, क्या निकाल के रखे हैं, V बटा आर। तो यहाँ पे रखिए V बटा R equal to I one का मान हम यहाँ पे क्या निकाल के रखे हैं, भी बटा R one plus I two का मान क्या निकाला गया है, भी बटा are to. I three का मान क्या निकाला गया है, भी बटा आर थ्री। अब देखिए इन सब में कॉमन क्या दिखाई दे रहा है, भी बटा आर इक्वल टू, सब में भी कॉमन है तो यहाँ पे क्या लिखा गया है, वन अपन आर, इसमें से भी कॉमन ले लिया गया तो वन अपन आर वन बचा, और यहाँ पे भी कॉमन ले लिया गया तो वन बटा are to बचा, और इसमें से भी कॉमन लिया गया तो वन बटा आर थ्री बचा। इन तीनों में देखिए भी बटा आर वन, भी बटा are to, भी बटा आर वन, भी बटा are to, भी बटा आर थ्री, इन तीनों से भी कॉमन लिया गया है तो वन बटा आर वन, वन बटा are two plus one बटा आर थ्री। अब देखिए ये भी से भी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो अब यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बचेगा एक बटा आर वन, एक बटा आर इक्वल टू एक बटा आर वन प्लस एक बटा are two plus एक बटा आर थ्री। और ऐसे कई प्रतिरोधकों के लिए भी यह हो सकता है। मान लेते हैं कि यहाँ पे तीन प्रतिरोध जोड़ा गया, लेकिन अगर पांच प्रतिरोधक जुड़े हों तो सेम यही प्रोसेस जो होता है R one R two R three ये बढ़ता रहता है। तो इससे क्या पता चला, इससे पता चला कि समांतर क्रम में जुड़े हुए प्रतिरोधकों के व्युत्क्रम, यहाँ पे उल्टा दिया गया है, समांतर क्रम में जुड़े गए प्रतिरोधकों के व्युत्क्रम का जो योगफल है वह किसके अनुपातिक होता है, आर के बराबर होता है, आर के व्युत्क्रम के बराबर होता है। अब देखिए समांतर क्रम में जो जुड़े प्रतिरोध है, समांतर क्रम में जुड़े प्रतिरोधों के व्युत्क्रम का योगफल, मतलब व्युत्क्रम मतलब उल्टा, उल्टा का योगफल, व्युत्क्रम का योगफल प्रतिरोध के व्युत्क्रम के बराबर होता है। प्रतिरोध आर है उसका उल्टा एक बटा आर होगा, तो प्रतिरोध के व्युत्क्रम के क्या होगा, बराबर होगा। समांतर क्रम में जुड़े प्रतिरोधकों के व्युत्क्रम का योगफल, यानी कि सबका व्युत्क्रम करेंगे और उनका योगफल करेंगे तो किसके बराबर होगा, प्रतिरोध के व्युत्क्रम के योगफल के बराबर होगा। <clears throat> तो इसमें क्या समान थी, एक और टॉपिक यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे इसमें क्या समान था, इसमें समान था विभवांतर, यानी कि समांतर क्रम संयोजन में क्या समान होता है, विभवांतर, विभवांतर समान होता है। विभवांतर क्या होता है, समान होता है। तो उम्मीद कर रहे होंगे कि ये टॉपिक आप लोगों को अच्छे से समझ में आए होंगे। और कहीं-कहीं पेपर में पूछा भी जाता है, कहीं-कहीं एक दो नंबर का पूछ लिया जाता है, विद्युत धारा मापने, विद्युत धारा मापन, विद्युत धारा का मापन किससे किया जाता है, एमीटर से। एमीटर चाहे इसको एम्पियर मीटर बोला जाता है, एम्पियर मीटर। विद्युत धारा का मापन किससे किया जाता है? एमीटर से किया जाता है। और विभवांतर का विभवांतर विभवांतर का मापन किससे किया जाता है? विभव मापी से। विभव मापी विभव मापी से क्या किया जाता है? विभवांतर का मापन किया जाता है। और विद्युत धारा का मापन किससे किया जाता है? एमीटर से किया जाता है। तो उम्मीद कर रहे होंगे कि ये चैप्टर आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें और मोस्टली उन लोगों के पास जो लोग बोर्ड की परीक्षा देने वाले हैं और चाहते हैं कि कम समय में अच्छा से अच्छा नंबर गेन किया जा सके, तो इस चैनल से जुड़े रहिए और आपको अच्छे से अच्छे कंटेंट आपको मिलते रहेंगे, भविष्य में भी मिलते रहेंगे, पेपर के बाद भी मिलते रहेंगे, अन्य कक्षाओं के भी जो कंटेंट है वो आप लोगों को अच्छे से मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। Thank you, thank you so much.